जादुई मेंधक, सोनु और मोनु बहुत अच्छे दोस्त थे। शाम के वक्त वे दोनों साथ साथ गेन से खेला करते थे। एक दिन सोनु ने मोनु से कहा। चलो दोस्त, आज नदी किनारे चलते हैं, बहुत दिन हुए वहाँ जाकर नहीं खेला। मगर वहाँ जाएंगे, तो हमारी गेन पानी में गिर सकती है। कुछ नहीं होगा, तुम चलो तो सही। ठीक है, दोनों नदी किनारे जाकर खेलने लगते हैं, अब उन्हें वहाँ बहुत अच्छा लगता है। सोनू, कल से रोज यहाँ आएंगे, सच मुझ बहुत अच्छा लग रहा है। दोनों दोस ने तै किया, कि अब वो रोज यहीं आकर खेलेंगे। कुछ दिन तक सोनू मोनू वहीं जाकर रोज खेलने लगे। पानी में एक जादूई मीनख रहता था, जो उन्हें हमेशा देखकर खुश हुआ करता था। खुश, मैं भी इनके साथ खेल सकता। बड़ी ही मज़ेदार गेंद है, मगर मैं इनके साथ कैसे खेलू। एक दिन सोनू खेलते समय मोनू से कहने लगा। ज्यान से दोस्त, कहीं गेंद को पानी में मत फैंक देना, हमारे पास और गेंद नहीं है। अच्चानक कुछ देर बाद मोनू से गेंद पानी में जा गरी। अरे तुमने ये क्या किया, अब हम क्या करेंगे। अच्छानक मेंधक को मौका मिला, मेंधक ने गेन को सोनू मोनू को वापस लोटा दिया अरे ये कैसे हो सकता है अरे दोस्त देखो हमारी गेन वापस आ गई, दोबारा फेंक कर देखू नहीं नहीं अगर फिरना लोटी तो कुछ नहीं होगा सोनु ने दोबारा गेन को पानी में फेंका फेंकते ही वापस मेंढक ने गेन को बाहर कर दिया और ये देखो हमारी केद फिर से वापस आ गई कौन है पानी में? कौन है जो हमारी केद वापस कर रहा है? मैं हूँ, मैं तुम्हारे साथ केलना चाहता हूँ मैं हूँ जादूई मेडग, मुझ में बहुत सी शक्तियां है, मैं तुम्हारे साथ खेल सकता हूँ, पेड़ पर चड़ सकता हूँ, और बहुत कुछ कर सकता हूँ क्यों सच में तुम तो बड़े मज़दार हो, आज से हमारे साथ खेला करो, तुमने हमारी सबसे अच्छी गेन हमें लोटाई है, आज से तुम भी हमारे दोस्त हो सरूर, जादूई मेडक सोनू मोनू का दोस्त बन चुका था, अब जब भी उन्हें खेलना होता वे नदी किनारे ही आते, और जब भी नदी किनारे आते और पानी में गेन चली जाती, तो जादूई मेडक उनका अपना दोस्त उसे वापस कर देता